जितने सारे बच्चे जुड़ पा रहे हैं मुझसे, देख पा रहे हो, और क्लास में जैसा कि हमने आज लिखा है common errors, तो आज मैं आपसे common errors की बात करूंगा। क्योंकि एक्चुअली क्या है कि common errors बहुत सारे बच्चों की समस्याएं होती है, स्पॉटिंग एरर्स नहीं कर पाते बच्चे। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर common errors में और common errors नहीं कर पाता, सर उनकी समस्याएं होती है, सॉरी। तो common errors में समस्याएं होती कहाँ है एक्चुअली, बच्चे क्यों नहीं कर पाते? common errors में क्वेश्चंस जो होता है, जो पैटर्न है क्वेश्चन करने का, बेसिकली ग्रामर का पोर्शन होना जरूरी है। एक्चुअली आप DSL spoken English, DSL learning, DSL English पे आप जुड़े हैं, तो DSL इंग्लिश पे रात को नौ बजे मैं आता हूँ, DSL स्पोकन पे शाम को सात बजे आता हूँ, और वहाँ पे आकर के हमने तरह तरह के अंग्रेजी बोलने के लिए, स्पोकन करने के लिए आपको वीडियोस हमने दिया हुआ है जिस पे आप स्पीकिंग करते हो। तो स्पोकन एक्चुअली अभी आप लॉकडाउन में घर बैठे हो और पता नहीं अभी आ, क्या मूड है लोगों का, क्या रवैया है, भारत में कैसा सिचुएशन होगा। अगर 2020 में सब सुरक्षित रह गए तो आगे सब बढ़िया होने वाला है। तो ये हम लोगों को आपस में आ, मिलकर के ये देखना होगा कि भाई बीमारी ना फैले, और ये बीमारी घर बैठने से नहीं फैलने वाला, तो बाहर नहीं निकलना है। और इसके लिए क्या है कि घर बैठ करके कुछ काम, मतलब टाइम को ऐसा बना देना है कि आपका टाइम टाइम जो है वो वेस्ट ना हो करके यूजफुल हो जाए, फ्रूटफुल हो जाए। इसके लिए क्या है कि हम लोग क्या है कि एक दूसरे की शिकवा शिकायत नहीं करनी है, घर में बैठे हैं तो देखो शिकायत कर कर के कुछ नहीं मिलने वाला। अब हमेशा आप अपने लिए कुछ बेहतर काम कर सकते हैं। इस समय में आप इधर उधर की बातें न सोच करके अपने माइंड को बूस्ट कर सकते हैं, अपने माइंड में कुछ प्रोडक्टिव डाल सकते हैं, अपने माइंड को इतना ज़्यादा फर्टाइल बना सकते हैं कि जब बाहर निकलो तो आपके अंदर एक अलग सा क्रांतिकारी घटना घटे, आपके लिए एक अलग सा जोश हो, आपके आपके साथ एक अलग सा जुनून हो, आपके दिमाग में अलग सा जुनून हो। हमने टाइटल डाला, ए हमेशा आपको अल्टरनेट लाइव मिलता रहेगा। इसमें वीडियोज मैं सोच रहा हूं रोज बनाने के लिए, डेली मैं आना चाहता हूं। किसी वजह से अगर मैं ना आ पाऊं, जैसे आज शाम में नहीं आऊंगा, तो किसी वजह से मैं ना आ पाऊं तो आप घबराना नहीं। प्रतिदिन हमने तीन चैनल आपके लिए डेडिकेटेड कर दिया है। और आज के दिन में, आज जस्ट now today, आज के दिन में हमारा DSL, हमारा मतलब आपका, आप सबों का, पूरे हिंदुस्तान का जो DSL चैनल का परिवार है वो बयालीस लाख का हो गया है। आप सभी बयालीस लाख के फैमिली बन गए। और ये श्रेय मैं अपने को लेता ही नहीं, मैं तो कुछ हुई नहीं, मैं सब श्रेय आपको देता हूं।
और आज के डेट में कुछ बच्चों का मैं स्पेशल कमेंट भी लूंगा, कुछ बच्चे का स्पेशल कमेंट लेके मैं आज पढ़ाऊंगा भी common error, कुछ स्पेशल बच्चे कमेंट भी लूंगा और कुछ स्पेशल टीचर्स। एक्चुअली आज के डेट में 42 लाख टीचर पूरे हिंदुस्तान में पैदा हो गए। क्योंकि 42 लाख मैं अकेले नहीं हूं, 42 लाख जितने को मैं पढ़ा रहा हूं वो सब अपने आप में टीचर ही तो बन रहा है। वो अपने आप में ऐसा इंग्लिश का विद्वान बनेगा कि उसके लिए एग्जाम तो जीरो हो जाए। एग्जाम क्या उसके लिए है? उसके लिए एग्जाम कोई बड़ा चीज नहीं, वो तो एग्जाम को यूं ही फाड़ देगा। किसी एग्जाम में बैठ जाएगा, एग्जाम तो ऐसे ही वो निकाल देगा, उसके लिए एग्जाम कौन सी बड़ी चीज है। बहुत सारे टीचर्स का पर्सनल कॉल आया, बहुत सारे लोगों का कॉल आया कि सर आपको बधाई। बहुत सारे लोग सीख पा रहे हैं मुझसे, बहुत बहुत खुशी होती है। बहुत सारे दो चार टीचर का कॉल आया, हिंदुस्तान के ही थे वो, मैं शहर का नाम नहीं बताऊंगा, हिंदुस्तान के ही है बहुत सारे टीचर्स जिन्होंने स्पेशल कॉल किया कि सर मैं आपसे सीखता हूँ, सिखाता हूँ बच्चों को, और मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो आकर के यहाँ बताते हैं, बहुत सारे टीचर्स भी ऐसे हैं जो अपने स्पेशल बच्चों को भेजते हैं चैनल पे कि जाओ, और वो बच्चे भी मेरे को फिदा हो जाते हैं। कुछ एजेंट भी आते हैं, वो भी मेरे दीवाने हो जाते हैं। तो बेसिकली बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमारे दीवाने हैं, तो मैं उनको बहुत नमन करता हूं कि आप इस तरह से मुझे प्यार देते हो, सम्मान देते हो। कुछ ऐसे टीचर्स हैं जो पूरा हम पर रिसर्च किया हुआ, मैं तो खुद ही <laughs> रिसर्चर हूं, लेकिन उन्हें पूरा मेरे ऊपर रिसर्च किया हुआ, हर एक वीडियो को देखते हैं और देख करके मुझे काफ़ी सराहते हैं, तारीफ करते हैं कि सर आप गजब मेहनत करते हो। तो मेहनत मैं नहीं करता, आप लोगों के जुनून और जज्बे को मैं सलाम करता हूं कि आप मुझे देखते हो और आप देखते हो और आप DSL इंग्लिश को 42 लाख फैला दिए। DSL लर्निंग जिस पर मैं लाइव हो रहा हूं, इसको लगभग आपने सत्तर हजार के आसपास कर दिया। DSL स्पोकन जिस पे शाम को सात बजे आता हूं मैं, basic क्लास से पढ़ाता हूं, उस पर आपने ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास कर दिया। तो ये लगभग बहुत सारे बच्चों ने ऐसा किया है। और मैं आपके लिए आपको और एक बधाई देना चाहता हूं कि पूरे हिंदुस्तान तो है ही, पूरे वर्ल्ड में DSL इंग्लिश ऐप लोगों ने डाउनलोड किया है और डाउनलोड कर करके बहुत सारे हिंदुस्तान से बाहर के बच्चे क्लास ले रहे हैं। आप में से भी बहुत बच्चे ने बहुत बढ़िया काम किया कि DSL इंग्लिश ऐप डाउनलोड कर करके आपने जो क्लास लिया और क्लास लेकर के आप जो पढ़ रहे हो और जो पूरा क्लास आपने लिया है और पूरे क्लास को जो आप पढ़ रहे हो, सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ रहे हो, इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा आपके प्रति हूं कि आप इतना बढ़िया डिसीजन लिया कि आप डिसीजन ले करके क्लास कर रहे हो। आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद कि DSL इंग्लिश ऐप को भी इतना आगे बढ़ा करके आप सब बच्चे पढ़ रहे हो और सीख पा रहे हो और अंग्रेजी सीख पा रहे हो, बोल पा रहे हो, एग्जाम के लिए तैयारी कर पा रहे हो। इसके लिए आप अपने लिए एक बार क्लैपिंग करिए। और सारे हिंदुस्तान के बाहर भी बच्चे पढ़ रहे हैं और जो भी हिंदुस्तान के बाहर के बच्चे वो भी सीख पा रहे हैं इंग्लिश और वो भी सीख करके एग्जाम के साथ साथ अपना पर्सनालिटी इंप्रूव कर पा रहे हैं और सीख पा रहे हैं। बहुत बड़ा एक अपने आप में चमत्कार है।
कि Dharmendra Sir को इतना आगे बढ़ाया और आपने आगे बढ़ा, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। आ, मैं अपनी उपलब्धि नहीं मानता, मैं आप सबों का देन हूँ कि आपने मुझे इतना आगे बढ़ाया। और उसके साथ साथ मैं और मेहनत करता हूँ जब आप मुझे आ, कुछ सलाह देते हो। बहुत सारे टीचर्स हैं जो मुझे सलाह भी देते हैं, अक्सर मिलते हैं मुझसे, बताते हैं, नहीं तो वो कमेंट करते हैं कि सर ऐसा ऐसा ऐसा, तो उनकी सलाह भी मानता हूँ मैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि चलो ठीक है, आ, आप मुझसे बड़े बड़े सब लोग हैं, मुझे सलाह भी देते हो और बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलता है। बहुत बड़ी उपलब्धि ये है कि आप मुझे रिसर्च करते हो, हर वीडियो देखते हो और देख करके आप अपने बच्चों को पढ़ाते हो, अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाते हो। तो आपके पास अगर सौ बच्चे हैं तो मुझे लगता है कि वो मेरे ही बच्चे हैं और इस तरह से काम करते हो। मैं जब Mukherjee Nagar में पढ़ाता भी हूँ तो मुखर्जी पढ़ाता हूं तो वहां भी जो है ऑफलाइन में बच्चे आते रहते हैं, परेशान भीड़ लगी रहती है, तो वहां पे सारे बच्चे मुझे बहुत प्यार करते हैं, मुझे बड़ा मजा आता है। एक्चुअली मैं आपके प्यार से बंधा रहता हूं, आपके सहयोग से बंधा रहता हूं और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है आप सबों का कि इस तरह से आप काम करते हो और बहुत बड़ी चीज़ है कि आप मुझे सुनते हो और देखते हो और पढ़ते हो। खैर एनीवे, आज मैं आपके साथ common error पर बात करने वाला हूं। कॉमन एरर्स आप सभी मुझे देख पा रहे हो, तो कॉमन एरर्स के लिए मैं आज सिखाने वाला हूं कि आखिर एरर्स को फाइंड आउट कैसे करते हैं, कैसे उसे पढ़ते हैं, क्वेश्चंस का क्या ओरिजिन होता है, आपका थॉट लेवल क्या होगा। मैं जरा आपके कमेंट्स को देख रहा हूं कि आप कैसे आप हो, किस तरह से। बहुत सारे बच्चों को नमस्कार, गुड आफ्टरनून। और सब बच्चे देख पा रहे हो जो मुझसे बड़े हैं। आज मैं आपको बता दूं कि आप जितने लोग मुझसे जुड़े हैं, सब लोग जुड़े हैं, उन सबको नमस्कार करता हूं। और जो हमसे आ, मेरे क्लास के बच्चे हैं और जो पढ़ पा रहे हैं, सबको प्यार यहाँ से भेजता हूं, बहुत सुंदर। और जो मुझसे छोटे तीन साल के बच्चे तो मुझे देखते हैं, फॉलो करते हैं, उन सबको बहुत बहुत प्यार। तो यहाँ पे देखते हैं जरा सा कॉमन एरर्स का क्या कॉन्सेप्ट हो सकता है और कैसे पढ़ें, कैसे सीखें कॉमन एरर्स, क्या कर सकते हैं इसमें हम। कॉमन एरर्स की मैं बात करूं तो एरर्स का मतलब होता है गलती। तो यहाँ पे गलती कैसे पकड़ते हैं, किसी भी चीज में गलती कैसे पकड़ो, इसमें बड़ा मजेदार चीज सीखना, बड़ा मजेदार चीज पढ़ाऊंगा मैं आपको। तो कॉमन एरर्स में देखो पढ़ने का तरीका क्या होता है, इसमें आप घबराना मत, बैठे रहो, हिलना मत यहां से। आज ये मत सोचो कि स्पोकन करने के लिए आना है, स्पोकन के लिए शाम को सात बजे, चैनल का नाम DSL Spoken English लिख लो, और DSL इंग्लिश रात के नौ बजे मिलता हूं एडवांस स्पोकन के लिए प्लस सीखने के लिए, ठीक है। ये लर्निंग है यहाँ पे एसएससी, UPSC, सीपीओ एग्जाम की तैयारी के लिए। एक अकेला टीचर सब काम करूंगा, सब चीज सिखाऊंगा। अंग्रेजी ही तो है भाई, ये हिंदी में लिखा हुआ है, ये अंग्रेजी ही ना है तो सीखो ना, क्यों परेशान हो रहे हो? ये अंग्रेजी का ही तो क्वेश्चन है ना भाई, बोलने का काम यही आएगा, लिखने का काम यही आएगा, पढ़ने का काम यही आएगा, तो सीखो ना। दिखाई पड़ रहा है सबको? चलिए वापिस आइए। तो देखो जब पढ़ो आराम से, these books are Sanju's.
These books are Sanju. देखो क्या लिखा है, these, these books are Sanju's. Hindi भी बताऊंगा, एक एक पार्ट समझाऊंगा। आज दिमाग में नहीं गया ना तो बताना मेरे को कि समझ में नहीं आया, बड़े प्यार समझाऊंगा। आज का क्लास सर्वश्रेष्ठ क्लास होने वाला है। These books are Sanju's, common errors है। संजूज का मतलब है संजू का, या अपस्ट्रॉफ है। These, these मतलब ये सब किताबें संजू की हैं। अब संजू में देखो होता क्या है, अगर हम लिखते हैं राम्स तो ये अपस्ट्रॉफ एस कहलाता है, का के की है। अब बोलूं राम्स पेन तो हो जाएगा राम का के की कलम, तो राम का के की हो गया। तो संजूज मतलब संजू के, ये सब किताबें किसकी है, संजूज के, और एंड लगा दिया। अब एंड का एक कॉन्सेप्ट समझना, एंड का बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है बेटा कि एंड से पहले ध्यान देना, एंड से पहले जो होगा एंड के बाद वही होगा, दोनों सेम होगा, ध्यान देना दोनों सेम होगा। एंड से पहले जो होगा एंड के बाद ही वही सेम होगा। अब बोलो संजूज क्या है, अधिकार दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा? अधिकार। संजूज मतलब संजू का, संजूज मतलब संजू का, तो बोलो अधिकार हुआ कि नहीं, यहाँ पे का के की हुआ। इसका मतलब कि एंड के बाद जो योर दिया है ये योर एक एडजेक्टिव है, तो इसे भी होना चाहिए था पजेसिव, पजेसिव एडजेक्टिव होना चाहिए था। यह है पजेसिव प्रोनाउन होना, सॉरी यह पजेसिव प्रोनाउन होना चाहिए था, ये पजेसिव एडजेक्टिव है। योर के बाद ध्यान देना Y O you are, your के बाद नाउन चाहिए चूंकि your adjective है। तो यहाँ पे ऐसा काम करो जो संजू के जैसा बन जाए, संजू का, संजू का, तो यहाँ पे होना चाहिए योर, तुम्हारा। तो तुम्हारा का दो चीज ध्यान दिए, यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट दे रहा हूं मैं आपको। पहला कॉन्सेप्ट, अगर मैं यहाँ पे एक लाइन लिखूं, देखिए कौन कौन से मुझे जल से सुखिए क्या है, अगर मैं यहाँ पे लाइन लिखूं कि जैसे देखिए this is Ram's pen, ठीक है, यहीं पे लिखूं मैं this is your, यहीं पे लिखूं मैं this is yours. ध्यान दीजिएगा यह जो योर है ना ये गलत है, ये वाला सही होगा और ये सही होगा। ये योर्स क्या हुआ, तो योर हो गया एडजेक्टिव और योर्स हो गया प्रोनाउन। तो यहाँ पे योर्स का मतलब हो गया this is yours, यह तुम्हारा है। इसमें this is yours pen गलत हो जाएगा, this is your pen, this is your pen या this pen is yours, right, समझ में आ रहा है। This is, जैसे मैं कहूं कि this pen, यह कलम तुम्हारा है, यह कलम तुम्हारा है, this pen is yours, या यह तुम्हारा कलम है, this is your pen, ये सही होगा। तो your pen के बदले मैं योर्स कह सकता हूं, ये बात समझ में आया होगा, your pen के बदले योर्स कह सकता हूं। उसी प्रकार यहां पे योर के बदले क्या करना चाहिए, योर्स, ठीक है। तो these books, ये सब किताबें संजू की हैं एंड तुम्हारी हैं, है ना। Then why Alok wanted to take them, तो आलोक उसको लेना क्यों चाहता है, है ना। तो यहाँ पे योर के बदले क्या होना चाहिए था, योर्स। तो कॉमन एरर्स जो होता है बच्चे ध्यान दीजिएगा, कॉमन एरर्स जो होता है वो होता क्या है कि कॉमन एरर्स जब भी आप किसी में लगाते हो तो आप पढ़ते जाइए पूरे लाइन को। जब आप लाइन को पढ़ते जाते हैं तो पढ़ने क्रम में जहां भी गलती मिले वही पार्ट आंसर होता है और उसी पार्ट को आंसर चुन करके आंसर लगाते हैं। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? तो ये योर के बदले योर्स होता तो सेंटेंस राइट होता, इसका मतलब कि आंसर हम लोगों का दो नंबर हो जाएगा। तो दो नंबर में योर के बदले योर्स होना चाहिए था। ये बात समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। देखिए कंसेप्ट समझना यह है कि जैसे भी आपको मैं कराऊं तो आपको सीख what ever is dull, देखिए यहाँ पे what ever is dull, अब देखिए what ever is dull में कोई गलती फिलहाल नहीं मिला है। हम एक लाइन से, अब ऐसा मत सोचना आप कि ये वाला लाइन अलग है और ये लाइन अलग है, यह पूरा का पूरा यहां से लेकर के यहां तक, यहां तक एक ही लाइन है और एक ही सेंटेंस है। इसलिए आपको कभी मत सोचना, you never think कि आप सेंटेंस अलग अलग होगा। ये सेंटेंस अलग अलग नहीं है, और ना पूरा पार्ट यानी ऑल पार्ट is same, सा, सारे पार्ट सेम है, ये सारे चीज यहां से यहां तक सब क्या है, सेम है। अब देखिए पढ़ रहा हूं, what ever is dull, आप भी साथ साथ बनाते रहो, है ना। Whatever is dull can not gain the confidence, whatever जो कुछ भी डल है, can not gain the confidence of teachers because no one loves dull student. अब देखो डल स्टूडेंट, अब देखो क्या कह रहा है, what ever is dull, जो कुछ भी डल है। अब डल का मतलब सुस्त, मंद। अब बताओ सुस्त और मंद होने का काम वस्तु करता है या व्यक्ति करता है? What ever is dull, जो कुछ भी है ना, तो what ever is dull. अब what ever वस्तु के लिए, what ever का हिंदी होता है जो कुछ भी। अब देखो यहाँ पे कहीं भी, यहाँ पे स्टूडेंट है, है ना, no one loves student, dull student, कोई व्यक्ति डल का मतलब सुस्त विद्यार्थी को, कमजोर विद्यार्थी को पसंद नहीं करता, है ना। क्या करा, can not gain the confidence of teachers, जो कोई भी डल होता है तो जो कोई के लिए what ever नहीं आएगा, who ever आएगा। तो यहाँ पे अंग्रेजी होगा who ever, यानी who ever का प्रयोग करेंगे तो what ever is dull, क्या कहेंगे, whoever is dull can not gain the confidence of teachers, क्योंकि जिस, जिस किसी का भी कॉन्फिडेंस, जो भी लड़का, जो भी कोई डल होता है तो वो टीचर्स का कॉन्फिडेंस प्राप्त नहीं करता, क्योंकि कोई उसको पसंद नहीं करता। तो यहाँ पे whoever is dull होना चाहिए था। सेंटेंस का कॉन्सेप्ट पढ़ना है कि आखिर what ever का प्रयोग कहाँ करते हैं और who ever का प्रयोग कहाँ करते हैं। बहुत सारे बच्चे जो स्पीकिंग चाहते हैं वो सोचते हैं कि स्पीकिंग अलग है, ये लर्निंग अलग है। नहीं बेटा, आपको अंग्रेजी पूरी तरह सीखना है, इसलिए हर एंगल से आपको डटे रहना। जब भी मैं पढ़ाऊं आप डटे रहो, ठीक है ना। आप कंपेयर मत लगे रहो कौन क्या है कौन कैसे है, सारे टीचर्स बढ़िया है, कोई टीचर बुरा नहीं होता, मेरे मानना है। क्योंकि टीचर जो भी बन रहा है वो सोचता है कि मैं बेहतर पढ़ाऊं। बात समझ पा रहे हो? हिंदुस्तान में इतने कलाकार हैं, इतने टीचर्स हैं, कोई नहीं सोचता। आप जब फिल्मी दुनिया में जाते हो तो क्या कोई एक्टर चाहता है कि मैं खराब रोल करूं? नहीं। जितना उसको समझ में आता है वो अपने स्तर बेहतर करता है, लेकिन जनता तय करती है कि कौन बेहतर है कौन बुरा है। बात समझ पा रहे हो मेरी बात? इसलिए मैं आपको अपने स्तर बेहतर पढ़ा रहा हूं, ये आपको पसंद करना है कि मैं आपके लिए बेहतर हूं या नहीं हूं। अगर मैं बेहतर हूं तो हर चैनल पे टिके रहिए, पढ़ाइए, हिंदुस्तान को पढ़ाइए और सब आगे बढ़िए। अगर आपको लगता है कोई गड़बड़ हो रहा है तो हिंदुस्तान में हजारों चैनल है, जाइए वहां सीखिए, अगर सीखने को मिलता है तो, लेकिन बायस्ड मत रहिए, यहां से फ्रेश रहिए। जो यहां से फ्रेश रहेगा वो हिंदुस्तान में तूफान मचा देगा। बात समझ पा रहे हो आप? तो यहां समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, वंस she asked हर, देखिए सीखने का प्रयास करिए। हमने क्या कहा? Once she asked her teachers that what happened when the English left India forever. देखिए गौर से, once she asked, once she asked her, एक बार उसने उसे पूछा, टीचर्स, टीचर से पूछा, दैट व्हाट, अब देखिए समझिए गौर से, दैट एक कंजंक्शन है, समझिए बढ़िया से, दैट और व्हाट, देखिए ये दोनों है क्या? ये दोनों कंजंक्शन होते हैं जो दो सेंटेंस को जोड़ने का काम करते हैं। दैट और what is a kind of conjunction which try to join the two sentences. ये दो सेंटेंस को ज्वाइन करने का प्रयास करते हैं। कौन कौन? दैट, व्हाट, बहुत सारे what, where, when, Y और सब कंजंक्शन होते हैं। तो इसको क्या कर रहा है? जोड़ने का प्रयास कर रहा है। अब प्रश्न उठता है कि यहाँ पे दैट भी आया, व्हाट भी आया, तो भाई दोनों चीज संभव कैसे है? दोनों ही हो सकता। तो दैट और व्हाट दोनों से जुड़ने का प्रयास नहीं करेगा। इसलिए आप यहाँ पे देखिए कि what happened when the English left India forever, क्या होता जब इंडिया हमेशा इंग्लिश, द इंग्लिश मतलब अंग्रेज, यहाँ क्या हो गया? अंग्रेज, लेफ्ट मतलब छोड़ दिए, इंडिया फॉर एवर हमेशा के लिए इंडिया छोड़ दिए, क्या हुआ? तो यहाँ पे जो है दैट का प्रयोग नहीं होना चाहिए था, डबल कंजंक्शन का प्रयोग नहीं होगा। वंस आस्क्ड हर, है ना, teacher what happened when the English left India forever. Forever का मतलब होता है हमेशा के लिए, द इंग्लिश का मतलब हो जाएगा अंग्रेज, लेफ्ट का मतलब छोड़ दिया। यहां तक बच्चे समझ में आ रहा है आप सबको, बहुत सुंदर। अगला क्वेश्चन देखिए, Alok is the boy, Alok is the boy, यहाँ पे कोई गलती नहीं है, Alok is the boy and who, अब ध्यान दीजिए, reads his books when we sleep at night. आपको पकड़ना कैसे है वो समझिए। अब देखिए आलोक इज द बॉय, हम बोलते हैं ना भाई you are a boy, you are the boy. अब प्रश्न उठता है कि यू आर ए बॉय क्यों नहीं किया, द बॉय क्यों किया? तो अब ए एंड द कभी मैं आपको पढ़ा दूंगा, रात के नौ बजे के चैनल में आप देखना, मैं ए एंड द के बारे में डिटेल क्लास दे दूंगा आपको वहां, ठीक है, वहां फिल कर लेना। तो हमने बोला आलोक इज द बॉय, तो आलोक इज द बॉय यानी आलोक वही लड़का है, राइट। अब देखो एंड कंजंक्शन होता है कि नहीं, और हु भी होता है कंजंक्शन, जस्ट कहा था देखो दैट और व्हाट, तो हु भी एक कंजंक्शन है। तो प्रश्न उठता है कि एक सेंटेंस में दो कंजंक्शन कैसे आएगा, सेम सेंटेंस में दो कंजंक्शन कैसे आएगा? तो देखो यहाँ पे एंड भी आया और क्या आया, हु भी आया, तो यहाँ पे एंड को काटना पड़ेगा। तो अब आलोक इज द बॉय इसको रिलेटिव कंजंक्शन कहते हैं। इसको मैं समझा दूं आपको बढ़िया से, आपको अगर आप समझना चाहते हैं इसको तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे जगह है, मैं आपको सिखाने का प्रयास करता हूँ। देखिए यहाँ पे कहता है नाउन या प्रोनाउन, समझिए बढ़िया से, प्लस अगर हु आ रहा हो, विच आ रहा हो, दैट आ रहा हो, तो आने वाला जो वर्ब होता है वो पहले वाले नाउन और प्रोनाउन के अनुसार आता है। और ध्यान देना, अगर यहाँ पे हु दिया है तो पहले वाले नाउन प्रोनाउन से पहले आर्टिकल द का प्रयोग करते हैं। अब देखो यहाँ पे हु का प्रयोग किया कि नहीं किया, Alok is the boy who. अब देखो यहाँ पे हु आया था ना, अब हु से पहले यहाँ पे क्या आया, बॉय। देखो हु से पहले क्या आया, बॉय। अब बॉय से पहले क्या आया, आर्टिकल द। क्यों आया भाई? क्योंकि इसे हम कहते हैं डेफ, ये इनडेफिनिट तो सॉरी ये रिलेटिव प्रोनाउन तो है ही। रिलेटिव प्रोनाउन का मतलब होता है कि जो दो सेंटेंस को, इसको हम रिलेटिव कंजंक्शन भी कहते हैं, राइट। इसे क्या कहते हैं, रिलेटिव कंजंक्शन भी कहते हैं इसको, जो दो सेंटेंस को जोड़ता है। Alok is the boy, Alok वही लड़का है, हु रीड्स हिज बुक, जो अपनी किताब पढ़ता है। हु, हु मतलब कौन, बॉय। द क्यों आया? क्योंकि पर्टिकुलर बॉय की बात कर रहा है। तो who reads his book when we sleep at night, यानी जब हम लोग सो जाते हैं तो अपनी किताब पढ़ता रहता है। तो यहाँ पे द का प्रयोग होना जरूरी था, इसका मतलब कि एंड यहाँ पे अननेसेसरी आया था। तो यह ध्यान दीजिए कि हु इज दैट जब कंजंक्शन आ ही गया तो सीधा वर्ब की बात आना चाहिए। और यहाँ वर्ब देखो रीड्स किसके अनुसार आया है, बॉय के अनुसार आया है। तो बॉय सिंगुलर तो रीड्स भी सिंगुलर, देख पा रहे हो सब लोग, बॉय सिंगुलर तो रीड्स भी सिंगुलर। तो इसी के अनुसार वर्ब भी आ रहा है और हु बॉय को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसके पहले द आया है। द क्यों आया? क्योंकि डेफिनेट बना दिया इसको। तो जब कोई नाउन डेफिनेट होता है तो उसके पहले आर्टिकल द लगाते हैं और जो वर्ब आता है वो पहले वाले नाउन के अनुसार आता है। आई होप समझ में आपको आ रहा होगा। मैं थोड़ा सा डेप्थ में जा रहा हूं ताकि समझ में आ जाए। अगर आपने ग्रामर क्लास नहीं लिया है तो मैं चाहता हूं कि आप DSL English ऐप पे जा करके एक बार ग्रामर क्लास को बढ़िया से देख लें, पूरा क्लास वीडियो देख लें या बात करें, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, when I saw a baby, ठीक है, एक क्वेश्चन यहां से लेकर यहां तक है, देखिए गौर से। When I saw a baby When I saw a baby, अब देखिए यहाँ पे गलती कहीं दिख रहा है, when I saw a baby कहीं गलती नहीं दिख रहा। तो when I saw a baby I was unable to say whether she was a girl और नॉट। अब देखिए समझिए बढ़िया से, यहाँ पे जो लाइन दिया है when I saw a baby, जब हमने एक बेबी को देखा, बच्चे को देखा, when I saw a baby, जब हमने एक बच्चे को देखा, I was unable, मैं असमर्थ था, टू से कहने में, वेदर की she was a girl, कि वह लड़की है या नहीं, लड़की है या नहीं। भाई ये बेबी को देखा तुमने, ये बेबी को देखा, अब बेबी को देख करके तुम्हें कैसे पता चला कि लड़की है कि नहीं? ये तुम बोले हो कि she was a girl और नॉट, वो लड़की है कि नहीं पता नहीं है, तो लड़की है कि नहीं पता ही नहीं है, इसका मतलब कि वो लड़का भी हो सकता है। इसका मतलब कि तुम्हें जेंडर डिसाइड नहीं है। जैसे मैं तुम्हें दिखाऊं what is this, तुमने कहा सर कुछ डंडे सा लग रहा है, पता नहीं पेन है कि कॉपी है कलम, तुम समझ नहीं पा रहे हो है क्या। भाई ये हमने बना दिया ऐसा फोटो, देखो गौर से, मान लो इसको हटाओ, हमने फोटो ऐसा बना दिया। अब भाई छोटा बच्चा जब जन्म होता है या जन्म नहीं बेबी है, अब ढका हुआ क्या पता कि ये लड़का है कि लड़की। जब तुम you are unable to understand whether it is boy और गर्ल, तुम्हें पता ही नहीं कि लड़का है कि लड़की है, you are unable to से कि whether it is boy और girl, in that case if we are not able to recognise the gender, in that case we should use it. It का प्रयोग किया जाता है कब? जब जेंडर डिसाइड ना हो तब, जब जेंडर डिसाइड ना हो तब। अगर यहाँ पे वेदर, देखो वेदर का प्रयोग तब करते हैं जहाँ डाउट होता है, वेदर का प्रयोग वहीं करते हैं जहाँ डाउट होता है। तो बोले यहाँ पे डाउट है कि नहीं, तो डाउट क्या हो गया कि शी वाज अ गर्ल, अगर होता शी वाज अ गर्ल यहीं पे हो जाता तो बिल्कुल राइट होता, राइट, लेकिन और नॉट है कि नहीं कहना मुश्किल है। सो that हम लोगों को शी के स्थान पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे टू से वेदर she के स्थान पे यहाँ पे इट का प्रयोग करना होगा, यहाँ पे शी के स्थान पे इट का प्रयोग करना होगा कि she was a girl और नॉट। तो शी यहाँ पे क्या हो गई, गर्ल के स्पेशल आती है शी, लेकिन यहाँ पे she special girl के लिए है, लेकिन और not decide कर रहा है कि नॉट है कि नहीं है, इसलिए बच्चे यहाँ पे इट का प्रयोग होगा, यानी आंसर हमारा फोर्थ में हो जाएगा कि it was a girl और नॉट। I hope समझ में सबको आ रहा है। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया तैयारी आप सबका चल रहा है, बहुत अच्छे से खेल रहे हो, बहुत बढ़िया तैयारी। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं, बहुत बढ़िया से आप पढ़ो सीखो बच्चे, आप देखने का प्रयास करो कैसे मैं सिखा रहा हूं। देखिए this notebook is not yours, this notebook, यह नोटबुक is not yours, तुम्हारा नहीं है। बहुत बढ़िया। परहैप्स it is her, अब देखिए it is her या उसका, हर की बात कर रहा है। So you should not take it, तुम्हें नहीं लेना चाहिए। अभी जस्ट इसके पहले क्वेश्चन देखा होगा आपने कि this notebook is yours, yours क्या है, एक पॉजेसिव है, और परहैप्स it is, अब देखिए यह जो जोड़ रहा है वो इसको जोड़ रहा है, कह रहा है कि this notebook is not yours, तुम्हारा नहीं है, तुम्हारा नहीं तो उसका। कह रहा है कि परहैप्स इट इज हर्स, उसका है। जैसे this pen is not yours but hers, तुम्हारा नहीं है उसका है, तो उसके के लिए हर्स लगाना पड़ेगा ना हमको। तो यहाँ पे हर की जगह हमको एच ई आर एस ऐसे करना पड़ेगा। तो इस हर्स का मतलब हो गया अधिकार, पोजेशन हो गया। अब कहोगे सर ये नहीं समझ में आता सर, कम पढ़ा है, तो कोई बात नहीं, एक बार आप प्रोनाउन की क्लास आप देख लीजिए ऐप पे जा करके, ऐप पे जाइए और जो नंबर देता हूं उस पर कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, कोई समस्या हो तो करिए। अभी हमने कुछ ऐप पे ऑफर दे रखा है कोर्स में, उस ऑफर का लाभ उठाइए। कोई दिक्कत हो, आप बहुत बढ़िया फैसला कर रहे हैं, अभी पढ़ने का समय रियल पढ़ने का टाइम है, इसको पढ़िए और लाभ उठाइए। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पे हर की जगह क्या करना होगा, हर्ष करना होगा। यहाँ पे देखिए अगला question, who does not help. मैं आपको बैठे बैठे चाहता हूं पढ़ाता हूं, मैं तो सुबह से शाम पढ़ाता रहना चाहता हूं कि सारे बच्चे पढ़ें सीखे मेरे से। Who does not help Deepak, who does not help Deepak and what goes wrong with him, we are curious to know it. अब देखिए यहां पे we does not help Deepak, who does not help Deepak, यानी who does not help Deepak, यानी दीपक की हेल्प कौन नहीं करता, and what goes wrong with him, उसके साथ क्या गलती चल रहा है, with him we are curious to know it. अब यहां पे ध्यान दीजिए कि who does not help Deepak, ठीक है बच्चे, यहां तक कोई गलती नहीं है। एंड और व्हाट, आप कहोगे सर यहां पे दो कंजंक्शन आ गया, एंड भी आ गया, व्हाट भी आ गया सर। तो अब देखिए कि and what goes wrong with him, उसके साथ क्या गलती हो रहा है, we are curious to know it. अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इट है, अब इट है किसके लिए आया भाई, तो what goes wrong with him, उसके साथ क्या गलती। समझिए क्वेश्चंस के पैटर्न को देखिए कि who does not help Deepak, Deepak की मदद को, दीपक क्या है, लिविंग नाउन हो गया। अब यहाँ पे एंड और व्हाट आप कहोगे सर दो कंजंक्शन आ गए, तो दो कंजंक्शन नहीं है, ये एंड इसके साथ और इसके साथ जुड़ा है, क्योंकि what goes wrong with him यह एक क्लाउज हो गया, ये व्हाट कंजंक्शन का काम नहीं कर रहा। व्हाट कंजंक्शन तब काम करता जब पिछले में दैट था। यहाँ पे व्हाट के साथ अगर गोज नहीं होता, एक क्लाउज होता, सब्जेक्ट वर्ब होता, तब तो यहाँ पे व्हाट कंजंक्शन का काम करता। यहाँ पे कंजंक्शन एंड है और what goes wrong with him यह एक क्लाउज है, इसलिए यहाँ पे इस पार्ट में कोई गलती नहीं है। समझ पा रहे हैं, इस पार्ट में कोई गलती नहीं है। तो we are curious to know it, इस सेंटेंस में कोई एरर नहीं है। यह बात आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है बच्चे, यहां तक क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं।
क्वेश्चन अठारह कहता है हर सेल्फ is a teacher. समझिए यहाँ से, हर सेल्फ is a teacher. अब देखिए हर सेल्फ, यहाँ पे आपको पढ़ाया भी होगा, आपको क्लास में दिया होगा कि self pronoun is never used as a subject in a sentence. Self pronoun, self क्या होता है भाई? Myself, yourself, himself, herself. तो जितना भी सेल्फ प्रोनाउन होता है वो कभी भी सब्जेक्ट का काम नहीं करता। Self pronoun is a never used as, जैसे लोग बोलते हैं ना myself is a teacher, myself Dharmendra Kumar, तो गलत बोलते हैं। सेल्फ प्रोनाउन कभी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट नहीं बनता, इसलिए हर सेल्फ का स्थान पर होना चाहिए था she is a teacher but she does not avail herself. ठीक है बच्चे, तो शी इज अ टीचर क्योंकि शी और हर सेल्फ में अंतर क्या है? शी इज अ प्रोनाउन और herself also is a pronoun. अंतर क्या है? Herself is a reflexive pronoun. Reflexive pronoun is never used as a subject in a sentence. Reflexive pronoun से पहले सब्जेक्ट होना जरूरी है, विदाउट सब्जेक्ट काम नहीं करता है, इसलिए herself is a teacher sentence गलत होगा। इसको भी डिटेल पढ़ाऊंगा या प्रोनाउन चैप्टर में आपने पढ़ा होगा। वापिस आइए, among boys and girls, among boys and girls eight boys love one another while two girls hate one another. ध्यान दीजिए बच्चे, वन अनदर, यहाँ देखिए वन अनदर, यहाँ पे दिया वन अनदर, यहाँ पे क्या अमंग बॉयज, अमंग का प्रयोग कहाँ करते हैं, अमंग बिटवीन में क्या अंतर है? देखिए बिटवीन और अमंग दोनों कंजंक्शन है। Between is use for two person, places, things और animal, whereas among is use for more than two person, places, things और एनिमल्स। बिटवीन का प्रयोग दो व्यक्ति वस्तु के बीच में करते हैं, जैसे के बीच में, जैसे बोले मान लो कि, कि distribute these pens between two boys, तो distribute these pens between two boys, दो लड़कों में इस कलम को बांट दो, है ना। और अमंग हो गया कि distribute these pens among the crowd, तो अमंग का मतलब मोर देन टू या दीज फिफ्टीन पुअर बॉयज, तो अमंग का प्रयोग दो से अधिक के लिए करते हैं, तो बॉयज और गर्ल्स कर दिया, इसका मतलब दो से ज्यादा ही होगा, तो यहाँ पे अमंग तो आएगा ही आएगा, परफेक्ट हो गया। अब देखिए eight boys love one another, one another और ईच अदर दो वर्ड होते हैं, दोनों में अंतर क्या है ध्यान रखिएगा। वन अनदर और ईच अदर, ध्यान कॉन्सेप्ट देखिए यहाँ पे कि वन अनदर यहाँ पे दिया है वन अनदर और ईच अदर में क्या अंतर है। ईच का मतलब प्रत्येक दो के लिए और वन अनदर का प्रत्येक दो से ज्यादा के लिए। तो ईच अदर एक दूसरे, जैसे हम लोग कहें वी लव ईच अदर, जैसे आप मुझसे प्यार करते हो मैं आपसे प्यार करता हूँ, तो क्या बोलूंगा, वी लव ईच अदर, हम लोग एक दूसरे को प्यार करते हैं। Ram and Sita love each other. लेकिन जहां पे दो से ज्यादा लोग हो जाते हैं ना, जैसे मान लो अभी बयालीस लाख लोग हमसे जुड़े हैं, है ना, बीस करोड़ लोग हमसे जुड़े हैं, तो वहां पे क्या बोलेंगे हम, है ना, all of us love one another, यानी हम लोग सारे लोग जो हैं एक दूसरे को प्यार करते हैं। तो एक दूसरे के लिए क्या हो जाएगा, one another. The five brothers Hate one another, hate each other, इस तरह से। तो ईच अदर का प्रयोग दो के लिए, वन अदर प्रयोग दो से ज्यादा के लिए। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा, एट बॉयज, लड़के कितने हैं, आठ, तो आठ बच्चे हैं, तो वन अदर बिल्कुल सही है। अमंग बॉयज एंड गर्ल्स, लड़के और लड़कियों के बीच में आठ लड़के एक दूसरे को प्यार करते हैं। वाइल का मतलब जबकि, टू गर्ल्स, टू लड़कियां, दो लड़कियां हेट नफरत करती हैं वन अनदर, तो वन अनदर का प्रयोग दो से ज्यादा के लिए, कि है कितने, टू, तो बोलो वन आएगा कि ईच आएगा, अनदर नहीं, ईच अदर का प्रयोग होना चाहिए। क्या होना चाहिए बच्चे, ईच अदर का प्रयोग होना चाहिए, राइट, ईच अदर का प्रयोग होना चाहिए, मैं ये सलाह देता हूं। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है, Shweta asked her brother, Shweta asked her brother why could her not she convince, है ना, शी, यहां पे देखिए मैं थोड़ा पहले क्वेश्चन दिखा दूं आपको। यहां देखिए question, Shweta asked her brother why could her not see, could not, why could her not see her to convince her of the fact. देखिए यहाँ पे Shweta asked her brother, Shweta ने अपने भाई से पूछा why could, अब देखिए हर नॉट सी, यहाँ पे कुड के बाद वाई, जब देखिए कॉन्सेप्ट देखिए पहले फटाफट, यहाँ पे आप देख लिया पहले, यहाँ पे मैं निकालता हूं, देखिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट है वाई। अब वाई जब भी सेंटेंस में डब्ल्यू एच वर्ड अगर सेंटेंस के बीच में आता है ना, तो वो कंजंक्शन का काम करता है, और कंजंक्शन का एक नेचर है, कंजंक्शन कभी भी ऑक्सिलरी वर्ब नहीं लेता, इसलिए कुड यहां से हटेगा और हर के बदले यहां पे शी आएगा, यहाँ पे हर भी हटेगा और शी आएगा। अब शी के बाद आएगा could, why she could not see, अब सही हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाई, मैं और साफ लिख देता हूं, यहाँ पे स्पष्ट आ जाएगा, देख लीजिएगा गौर से, यहाँ पे कुड कटेगा, हर भी कटेगा और आ जाएगा why she could not see, अब सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना होगा, why she could not see, यहाँ छुपा हुआ है, इसको देख लीजिएगा आप। तो इस तरह से समझ में आया आपको। कहने का मेरा सेंस है बच्चे कि जो मैं पढ़ाना चाहता हूँ, जो मैं आपको दे रहा हूँ, क्वेश्चंस दे रहा हूँ, करवा रहा हूँ, मेरा चाहने का पैटर्न क्या है, मेरा, मैं चाहता क्या हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप घर बैठ करके टाइम वेस्ट ना करो। आपको मैं इंग्लिश बोलना सिखा ही रहा हूँ, आपको मैं चाह रहा हूँ कि आप जिस एग्जाम की तैयारी करते हैं उन बच्चों को हेल्प करिए। मान लो आप एग्जाम की तैयारी नहीं करते, तो जो बच्चे एग्जाम की तैयारी करते हैं आप उनको, जो बच्चे एग्जाम की तैयारी करते हैं तो एग्जाम की तैयारी के लिए आप उन बच्चों को दीजिए। अगर आप एग्जाम की तैयारी नहीं करते हैं तो उन बच्चों की मदद करिए जो एग्जाम की तैयारी करते हैं, उनको बताइए, उनको बताइए कि सर आ, जो है DSL लर्निंग सर का है, वहां पे काम करेंगे। आप कह रहे हो कि सर आपकी एनर्जी कम लग रही है, बहुत बढ़िया सर, एनर्जी कम लग रही है, हर दिन एक समान नहीं होता। मैं आपके लिए आता हूं, मुझे लगता है कि एक दिन भी ना मिलूं तो मैं अंदर से बेचैन हो जाता हूं, तो इसलिए मैं आपसे मिलने आ गया। तो <laughs> आज थोड़ी सी एनर्जी डाउन मैं खुद भी फील कर पा रहा हूं, तो होता रहता है, कोई नहीं, मैं आपके लिए हूं। तो तबीयत थोड़ी सी आ, होती है, थोड़ी डाउन होती रहती है, स्वास्थ्य थोड़ा चलता रहता है, तो कोई नहीं, शाम को सात बजे नौ बजे आप रिवीजन क्लास कर लेना, आप रिवाइज कर लेना अपने इंग्लिश को। सात बजे भी नौ बजे भी जितना भी पार्ट होगा उसको रिवीजन बढ़िया से कर लेना और बढ़िया से जितने भी चैप्टर्स हैं उसको देख लेना। और एक सलाह, दो तीन बातें आपसे करनी थी। पहली बात ये करनी थी बच्चे कि पहला चीज़ कि आप जब अंग्रेजी पढ़ते हो तो कैसे पढ़ें, आप अंग्रेजी कैसे पढ़ें? घर पे मन नहीं लगता सर, कैसे मन लगेगा? दो चीज़ रखिए लाइफ में। पहला, एक तो घर बैठे बोर आप हो गए हो, सब लोग दुनिया के, हिंदुस्तान के, पूरे विश्व के लोग घर बैठे बोर रहते हैं। लेकिन एक बात समझिए, जिस चीज को आप नहीं कर सकते कुछ भी, आपके बस में कोई चीज ना हो, तो जो परिस्थिति को आप बदल नहीं सकते, आप परिस्थिति में खुद को ढाल लीजिए। जिस काम को आप नहीं कर सकते उसको नियति मान लीजिए, प्रकृति मान लीजिए कि यही है। आज से हजार, दो हजार, पांच हजार साल पहले पूरा दुनिया लॉकडाउन में रहता था, बस घर में खेती बाड़ी करते, खाना पीना खाते, फिर घर में आके पैक हो जाते। पॉपुलेशन इतना नहीं था, जनसंख्या बहुत कम था, कोई जॉब नहीं था, नौकरी नहीं था, पहले DSL भी नहीं था, यूट्यूब भी नहीं था। तो पांच हजार साल तो बहुत पहले की बात करो, आज से आप देख लो बीस पच्चीस साल पहले क्या यूट्यूब का दर्शन किया था आपने? आज के एज में मैं आपसे बात कर पा रहा हूं, क्या पहले ऐसा था? कुछ नहीं था। तो जो चीज नहीं है उसको नियति मान लो। और यूट्यूब पे मैं कहता हूं जितना ज्यादा दस को देखोगे माइंड कंफ्यूज करेगा। और कभी भी नेगेटिव टीचर के पास, जो आपको नेगेटिव करता हो, चाहे टीचर हो, चाहे व्यक्ति हो, चाहे कोई व्यक्ति हो, आप देखो उसका एटीट्यूड कैसा है, नेगेटिव है क्या या पॉजिटिव है। आपने कहा कि सर आपका थोड़ा एनर्जी लो लग रहा है, आपने पकड़ लिया सर को, यानी फिर भी मैंने लेकिन अपने आप को शो नहीं किया कि मैं थोड़ा सा लो फील कर रहा हूं, नहीं, आपने कहा तो मैं आपकी बात बोल दिया। मैं आपको नेगेटिव बोल करके क्या नहीं कि नेगेटिव एक ऐसा जहर है जो दिमाग में चला जाता है, वो जहर पूरे शरीर में ब्लड में जाकर के फैला देता है, अनजाने में आपको बर्बाद कर देता है। वह गुरु, वह टीचर जो अपनी समस्याएं लेकर के आपको आता है कि मैं जीवन में समस्याओं से ग्रसित रहा, मैं ये नहीं किया, मैं वो नहीं किया, वो आपको बर्बाद करना चाहता है। इसलिए आप नेगेटिव सुनने के लिए नहीं आए हो, आपको ऊर्जा चाहिए, आपको एनर्जी चाहिए, आपको अंदर से जोश चाहिए, उबाल चाहिए, यूथ हो, युवा हो। आपके अंदर जब तक आग नहीं होगा तो निकलेगा कैसे? सुस्ती में जगोगे, रात में जब मन कर सोएगे, जब मन कर जगोगे, फोन देखते रहोगे, नेगेटिव नहीं। अरे आज Dharmendra Sir डल है, कल तूफान मचा देंगे। आज मैं डल लग रहा हूं, कल तूफान मचा दूंगा।
किस बात का डर, काहे का डर? जिंदगी मिला है भरपूर जियो। अपने मन में कभी नेगेटिव मत लाओ, लाइफ में कुछ ऐसा कर जाओ कि दुनिया कहे कि वो बंदा कुछ किया है। कुछ भी हो जाए निराश नहीं होना बंदे। अपने आप से कहा जीना है ही यार, तो काहे को मर मर के जीना, काहे को रोज सुनाऊं मैं कि मैं ये हूं, मैं वो परेशानी वो परेशानी, अरे वहां जाओ। और नहीं, Dharmendra Sir हैं, जब तक हैं तूफान मचाते रहेंगे बेटा। मुझे सबसे प्यार है, जो मेरी शिकायत भी करता है ना, मैं उससे भी प्यार करता हूं, क्योंकि अगर वो ना होता ना तो मैं अपने आप को निखार ना पाता। जो मेरी तारीफ करता है ना, मैं उसे खुश तो होता हूं, लेकिन अंदर से कहता हूं कि मुझे और बेहतर बनना है, उसे और खुश रखना है। मैं ना तो खुशी में खुश होता हूं और न गम में दुख मनाता हूं, अपने अंदर क्रांतिकारी मोड में हमेशा रहता हूं। तो ये मत सोचो Dharmendra Sir डल हैं, सुस्त नहीं। Dharmendra Sir आग थे, आग हैं और ज्वाला बन के उभरेंगे। बस में भैया, इसलिए कभी अपने आप को निराश मत रहो और हताश मत रहो। मैं Dharmendra Sir हूं ना आपके लिए, जोश दिखा दिया ना अभी जस्ट। थोड़ा सा होता है कभी, समटाइम्स होता रहता है, ये शरीर है, लेकिन इसके लिए निराश मत हो। मैं आपके प्यार से, आपके से एनर्जी मिलता, आप क्लास में पढ़ते हो, देखते देखते हो आप मुझे, आपको कितना डांटता हूं जोश के लिए। मैं ना तो शिकायत सुनना चाहता हूं, इसलिए अपने कान को सिर्फ पॉजिटिव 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 सुनो। कैसे सर नहीं हो पाता सर, अरे नहीं हो पाता, अच्छे अच्छे बुक्स पढ़ो सर, बुक्स नहीं है कोई बात नहीं, माइंड में कल्पना करो, विचार करो, आंख खुली आंख में देखो कि बस कुछ भी हो जाएगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे कुछ। अरे क्या चाहता है भाई, क्यों निराश होना? तो आप आज के दिन को क्यों बर्बाद, आज ही तो कल का फ्यूचर है। जो बीत गया वो चला गया, लेकिन आने वाला दिन तुम्हारा है। इसलिए एग्जाम की तैयारी करो, स्पीकिंग की तैयारी करो, जो बचा उसको समय को चुरा लो। समय नहीं है, समय नहीं है, समय बिल्कुल जा रहा है, तेजी के साथ बीत रहा है, इसलिए समय को यूज करो। मैं यहाँ टीचर आपके लिए ट्रेनर बैठा हूं, आपको गाइड करूंगा, पढ़ाऊंगा, तीन तीन चैनल बना दिया आपके लिए, हर चीज दिन भर आ रहा हूं आपके लिए, एक भी दिन गैप करता हूं नहीं, हर दिन मैं आपके लिए आ रहा हूं, हर दिन सिखाना चाहता हूं, हर दिन पढ़ाना चाहता हूं। तो इसको पढ़िए और लाभ उठाइए, पूरी तरह से फायदा उठाइए Dharmendra Sir का। और पूरे तरीके से मैं तो कहता हूं चुपके से कि पूरे हिंदुस्तान में DSL की आग लगा दो, पूरे हिंदुस्तान में DSL को ज्वाला की तरह फैला दो। जो बच्चा अब तक नहीं पढ़ा ना, अब सिखा दो उसको, आग की तरह फैला दो। और मैं तो कहता हूं ना, अभी समय है, पूरे DSL की क्लास भी कर लो, ये बहुत बढ़िया समय है, घर बैठ के पूरा सीख भी लो एक बार अंग्रेजी बढ़िया से, और पूरा अंग्रेजी बढ़िया से सीख लो, ऐप डाउनलोड करके पूरा बढ़िया से पढ़ भी लो, ताकि और बच्चा मस्ती कर रहा हो तुम सीख के निकल गए बाहर, रिवीजन कर रहे होगे, दुनिया कोचिंग खोज रहा होगा और तुम पढ़ के निकल गए तब तक भाई खत्म कहानी, मेरा कोर्स खत्म, तुम कहाँ पढ़े हो अभी। और इतना सस्ते कोर्स में दे दिया कि ताकि दुनिया भटकते रहे, तुम पढ़ के निकल गए, एक पोर्शन स्ट्रांग तो हो गया, अभी पढ़ना आज ये पढ़ना कल भी है, तो एक पोर्शन कम से कम स्ट्रांग तो हो गया, तो एक पोर्शन अंग्रेजी को ऐसा स्ट्रांग कर लो, और नहीं तो मैं सुबह शाम दे ही रहा हूं, बढ़िया से कॉपी कलम लेकर के पढ़ो, और जो नेगेटिव बोलता है उसको लात मार के फेंको ना, चाहे वो कोई हो कोई। Don't try to listen any kinds of negative words and don't leave those persons who discourage you at a moment. उसके साथ रहो ही मत जो तुमको डिस्करेज करता हो, चाहे दोस्त हो, चाहे फोन हो, चाहे ए, कोई हो, चाहे लड़का हो, चाहे लड़की हो, चाहे टीचर हो, चाहे गुरु कोई हो। आप हमेशा पॉजिटिव बातें सुने, अपने माइंड को पॉजिटिव ऊर्जावान बनाएं। ये प्रकृति आपका स्वागत करेगी, नेगेटिव नहीं। हंसोगे दुनिया हंसेगी, रोओगे कोई नहीं आएगा तेरे पास। इसलिए हंसने का प्रयास करो, ज्वालामुखी फैलाओ अपने अंदर, एक ज्वाला तक कोई मिले भी ना तो लगे गजब इसमें एनर्जी, एक रो एक रेज निकले ऊर्जा का। ठीक है, चला जाए, फिर मिले कल आपसे। Thank you very much, बहुत बढ़िया। आज आपकी फैमिली 42 लाख 70 लाख इस तरह से फैल रहा है, और ये 42 करोड़ होना चाहिए, फैलाओ उसको आगे तरफ, ठीक है ना। चलो thank you, it's all for today, bye bye.